हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो खाली स्थान को भरने वाला प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, देखिए पहला संख्या है एक, इसके बाद है तीन, इसके बाद पाँच है और इसके बाद है सात। आपको देखिए यहाँ पर खाली स्थान के जगह पर संख्या को bharna है। देखिए आपको सबसे पहले देखना है कि संख्या कितना बढ़ रहा है। देखिए एक से तीन हुआ है, यानी देखिए एक में दो को जोड़ा गया है। अब देखिए यहाँ पर तीन से पाँच हुआ है, यानी देखिए तीन में भी दो को जोड़ा गया है। इसी तरह से देखिए यहाँ पर पाँच से सात हुआ है, यानी देखिए इसमें भी दो को जोड़ा गया है। यहाँ पर देखिए सात है तो इसमें भी दो जोड़ करके आंसर होगा, यानी सात में दो को जोड़े तो यह हो जाएगा नौ, यानी खाली स्थान में नौ को भरा जाएगा। देखिए एक तरीका यह है, आप इसी प्रश्न को दूसरे तरीका से भी हल कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर जो है एक है विषम संख्या, एक के बाद देखिए विषम संख्या होता है तीन, तीन के बाद होता है पाँच, पाँच के बाद होता है सात और सात के बाद विषम संख्या होता है नौ। आप इस तरीका से भी इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए दो है, इसके बाद चार, इसके बाद छः है और इसके बाद आठ। यानी देखिए यहाँ पर दो का पहाड़ा को पढ़ा जा रहा है, यानी देखिए सबसे पहले दो था, दो का पहाड़ा दो बार पढ़े तो वह हो जाएगा चार, दो का पहाड़ा तीन बार पढ़े तो वह हो जाएगा छः, दो का पहाड़ा चार बार पढ़े तो वह हो जाएगा आठ, दो का पहाड़ा को अब आपको पाँच बार पढ़ना है तो वह हो जाएगा दस। यानी देखिए यह जो खाली स्थान है यहाँ पर दस को भरा जाएगा। तो चलिए अब हम लोग तीसरा प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए तीसरा प्रश्न है, पहला संख्या है एक, इसके बाद है चार, इसके बाद है नौ और देखिए इसके बाद यहाँ पर है सोलह। आपको देखिए यहाँ पर खाली स्थान में bharna है। सबसे पहले आपको देखना है कि संख्या कितना आगे बढ़ रहा है। देखिए एक से चार हुआ है, यानी इसमें तीन बढ़ रहा है।
यहाँ पर देखिए चार से नौ हुआ है, यानी इसमें पाँच बढ़ रहा है। इसी तरह से यहाँ पर देखिए नौ से सोलह हो रहा है, यानी देखिए यहाँ पर सात बढ़ रहा है। यानी देखिए सबसे पहले तीन बढ़ रहा था, इसके बाद पाँच, इसके बाद सात, तो अगले बार जो बढ़ेगा वह बढ़ेगा नौ। यानी देखिए सोलह में नौ को जोड़े तो वह हो जाएगा पच्चीस। यानी देखिए इस तरीका से आप इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। देखिए इस प्रश्न को हल करने का दूसरा भी तरीका है। जैसे देखिए यहाँ पर एक जो है यह होता है एक का स्क्वायर, यहाँ पर देखिए चार जो है यह होता है दो का स्क्वायर, यहाँ पर देखिए नौ जो है वह है तीन का स्क्वायर, यहाँ पर देखिए सोलह जो है यह है चार का स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पर जो भरा जाएगा वह होगा पाँच का स्क्वायर। देखिए पाँच का जो स्क्वायर होता है वह होता है पच्चीस। तो आप लोग इसे भी अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम लोग चौथा प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए चौथा प्रश्न है, सबसे पहले देखिए तीन, तीन के बाद है आठ, आठ के बाद है तेरह, तेरह के बाद है अठारह। देखिए तीन से आठ हुआ है, यानी यहाँ पर पाँच को जोड़ा गया है। अब देखिए आठ के बाद यहाँ पर हो गया तेरह, यानी देखिए यहाँ पर भी पाँच को जोड़ा गया है। अब देखिए तेरह से अठारह है, यानी यहाँ पर भी पाँच को जोड़ा गया है। अब देखिए यहाँ पर खाली स्थान में भरना है तो यह संख्या में भी पाँच को जोड़ा जाएगा। अठारह में पाँच को जोड़े तो यह हो जाएगा तेईस, यानी देखिए खाली स्थान में तेईस को भरा जाएगा। तो चलिए अब हम लोग पांचवा प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए दो है, इसके बाद तीन, इसके बाद देखिए पाँच है और अंत में देखिए सात। यानी देखिए सबसे पहले एक बढ़ रहा है, इसके बाद दो बढ़ रहा है और इसके बाद फिर से दो है। यानी इस तरीका से आप इस प्रश्न को हल नहीं कर सकते हैं। इसको हल करने के लिए आपको भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या का नियम पता होना चाहिए। देखिए जो सबसे पहला अभाज्य संख्या होता है वह होता है दो, दूसरा अभाज्य संख्या होता है तीन, इसके बाद देखिए तीसरा जो अभाज्य संख्या होता है वह होता है पाँच और चौथा अभाज्य संख्या होता है सात। देखिए सात के बाद जो भी अभाज्य संख्या होगा वह संख्या को या खाली स्थान में भरा जाएगा।
देखिए सात के बाद नौ अभाज्य संख्या नहीं होता है, क्योंकि देखिए अभाज्य संख्या वह संख्या होता है जो संख्या एक से और स्वयं से कटता है। देखिए नौ जो है एक से और स्वयं से कटेगा, लेकिन देखिए इसके अलावा नौ जो है वह तीन से भी कट जाएगा, तो यह संख्या होगा भाज्य संख्या। लेकिन आपको यहाँ पर अभाज्य संख्या को भरना है। आठ भी नहीं होगा, नौ भी नहीं होगा, दस भी नहीं होगा, यहाँ पर होगा ग्यारह। देखिए ग्यारह जो है एक से और स्वयं से ही कटता है, यानी देखिए यहाँ पर खाली स्थान में ग्यारह को भरा जाएगा। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो खाली स्थान को भरने वाला प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।